नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों आज का यह वीडियो आप शबी के लिए बहुत ज़्यादा महत पुन और बहुत ज़्यादा खाश रहने वाली है इसलिए आप इस वीडियो को अकेले में देखें कि दोस्तों इस वीडियो में आप अप आपके जुनकाल में जो घटनाया को भाघ रही है जूपी contaminate कर रही है आधिर कर रहे हैं उनका कारण क्या है आपको विजनकाल से अंघिवजु कर रही है कि इनक 다음에 विज Guidelines पता चलेंगी इनकि वजह जो है जानकर आपके पहुसर में इस लिह तो आप शिए यही है कि वीडियो को बिल्कुली मिशना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा जिए दोस्तों इस वीडियो में आप शबी महत्पुन जानकरी को जानेंगे कि पिछले शमय नत्राल में और अभी जो आपके शाथ घटनाई हो रही है क्यों हो रही है और किसक बॉक्स में सच्चे मन से जय माता दे लिखेगा गुरू जी का और माता रानी का शीज अशिरबात प्राब करेगा तुम इतना जरूर लिखेगा और यदि आप शल पर भी नए है तो दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथे बैल आइकन को प्रेश करके और पर शमय की बात कर रहे हैं दोस्तों मोश्रम का मतलब शमय है दोस्तों आपको बता दें कि आपने हर तरह के मोश्रम को देखा है हर शमय में हर परकार की पिस्ति और सिच्विशन को जहला भी है अपने जियोन में अच्छा भी देखा है तो आपने जियोन में बुरा भी जरूर देखा है दोस्तों आपने अपने जोन में खुश यहां देखी है वहीं अपने जोन में गंभी आपने देखा है दोस्तों पिछले शमेंटराल में आपने उम्मीद भी रखी है आपने अपने उम्मीद लगाई बेठे हैं कि आने वाला हमारा कल बहुत यह अच्छा होने वाल कुछे हैं कि आने वाले शुमी में हमें पहत्री परणाम जरूर देखने को मिलेंगे शाति आपको बता दें कि दुख में दर्द में चाहे आप कितनी भी तकलीफ में क्यों नहीं हो आपके चेहरे पर मुश्कुराइट हमेशा बनी रहती है दोस्तों आप अपने दुखों को किसी के शात व्यक्त नहीं करते हैं या पिर कर भी नहीं पाते हैं दोस्तों आपको बता दें कि आपके मन में बहुत कुछ करने की इक्षाय होती है कुछ करने की कुछ बनने की अनेक इक्षाय अनेक तमनाई रहती है आपके मन में कुछ ऐसे भी तमनाई होती है कि आप अप प्रात कर शकें, आप उन्हें मन पशंद की चीज़ों को, मन पशंद के कालियों को करें, और जिस लेवल पर जाना चाहते हैं, उसे प्रात करें, लेकिन दोस्तों, आप इस शमे की मार और घर की महत्पों जमितारियों को देखते हुए, पीछे रख जाते हैं, या फिर कहीं पर आपको इस्यर में केशी मार पड़ती है कि आप अपने अर्मानों को अपने अंदर इन दबा लेते हैं शादे दोश्वर आपको बता दे कि आप जानते हैं आप जिस इस्तिति पर है जिस भी लोगों को देख कर, अपने शपनों को देख कर, अपने मन में हमेशा एक्छा बनाते रहते हैं कि हमें अपनी मंजिर एक नाईव दिन ज़रूर मिलेगी और आप जहां हैं वहां पर आप खुश नहीं हैं लेकिन दोस्तों यहाँ बात भी बिल्गूर शाते हैं कि आप लोगों ने कोशिश करने में कोई कसर ने छोड़ी आप से जितना हुश्चका आप जितना प्रयाश कर सकते थे आपने पूरा प्रयाश किया पूरे हिर्दे से दिल के गहरायों से अपने शबलता पाने के लिए क और उनको प्राप्त करने की जो ललक है जो तमना है वो आपके अंदर अभी भी है इसके साथ ही दोस्तों में आपको बता दें कि आप जिनके लिए महत्मून कारी को छोड़कर उनके शाहता करते हैं दिलो जान से उनकी हेल्प करते हैं आखिर वो ही आपको धोगा दे देते हैं और जब आपको उनकी जरत पड़ती है तो दोस्तों में पीट पेज़े करके आगे चल देते हैं इसके साथ हम आपको बता दी कि आपकी जोन में कुछ यसी भी घटनाई घटी दुई है जो आपको सोचने पर मजबूत कर देती है और बहुत ही ज़्यादा दर्दना चाहते थे जहां पर आप पहुंचना चाहते थे वहां पर अभी भी पहुंच नहीं पाये हैं इसके लिए आप पूरी कोशिज भी कर रहे हैं आप अपनी मंजिल को प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं क्या हुआ कौन सी वजह है कौन सा कारण है जिससे आपको शबलता अभी त तो दोस्तों, आपको बता दें कि यह बहुत बहुत कारण हैं लेकिन कुछ मुख्य कारण है जिनकी वज़से आप अपने लक्च तक अपनी मन्जिल तक नहीं पहुच पा रही हैं पहला कारण है दोखा दोस्तों आप अपने जियोन में जिनके उपर विश्वास करते हैं उनकी शाहता कर उन्हें आगे बढ़ाते हैं जिनको आप अपने शारी जानकारियं भी देते हैं वही लोग आपको दोखा भी देते हैं और आपको नुक्षान हो जाता है इसे के शाहत मापको बिता दे कि दोस्तों आप कोई भी कारी करती हैं तो उश में जल्दबाजी और उतावले से गरते हैं उश्के कारण भी आप अपनी मंजिल को प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं और आपके दिवर में फिल्च का निर्मान रहा है लेकिन दोस्तों आपको बता दे कि जो ब और अपने जरूर कुछ अच्छा नुभव भी किया होगा आपने देखा है कि बुरे वक्त में किशने आपका शाद दिया है अपनों के बीच में कौन अपना है और कौन पराया है कौन शाह तारिप करता है और कौन बीच में रहकर अच्छे अच्छी बातें करते हैं और दोस्तों आप शुबी को बता दें कि आपने अपने जोन में अच्छे बुरे वक्त में बहुत कुछ अनुबब कर लिया बहुत कुछ शिक लिया और बहुत शारी प्रिशानियों को जह लिया लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि यश्मे वावधी में आपके प्रिशानियों कंत होगा कि आपने पिछले सिमित जो भी गावाया है वयश में आपको मिल रहा है दोस्तों आपका पूरा वक्त अब धीरे-धीरे श्माप्त हो रहा है और आपके जोनकी शारी प्रिशने धीरे-धीरे दूर होते वे इस महिने में आपको नजराने वाले ही दोस्तों आपका अपने व्यक्तितु और रहन शहन के प्रति अधिक सजग रहना मित्रों और श्रहिएगों के बीच आकरशन का कारण बनेगा शमाज में भी आपकी छवी और अधिक निक्रियेगी दोस्तों जीवन के प्रति शकार्तमक दिश्चिकों आपको महनशिक रूप से और सारी रूप से दोनों से स्वर्ण रखेगा अगर आपकी शाथनी को लिकर बात करें तो दोस्तों ये श्माज करें किसी भी प्रकार ये यह चार्थे बहुष के लिए थरूण के वह बने रहेंगे हर किशी व्यक्ति के बारे में नकार्तमग होना आपको अपने ही अंदर नकार्तमगता भी दिखा शकता है दोस्तों इस बात का ध्यान रखें कि दूसरों को बदलने का जिद और किशी भी रिलेस्टिप को खराब होने के लिए दूसरों को जिमेदार ठाराना आपको पेरिवेक्तियों से दूर कर रहा है दोस्तों खुद के दवरा होवी गलतियों की जिमेदारी उठाना आपको यश्मेश सिखना होगा इस दुपरान दोस्तों यश्माई आपके लिश्मेवंगे आपको बदा दे कि दोस्तों भावनों की बजाए चोतराई और पर भली बाती विचार आवश्कर लें बैतर होगा कि दोस्तों घर के सब्सक्राइब आपके लिश्मेवंगे दोस्तों जितनी प्रिस्तिती आपके लिए कठीन लग रही है उतनी कठनाया आपके जियोन में नहीं है केवल आपके विचारों दोवारा आप जो है खुद को तकलिफ दे रही है इसलिए दोस्तों रोजमर्रा की जिन्दगी से थोड़ा ब्रेक लेकर फिर अपने लक्ष को बारे में सोचना आपके लिए अच्छा रहेगा इसको प्रांदोस्तों यशमय आपके लिए सुनोंगी आपको बता दें कि दोस्तों यशमय घर के नविकरन अथवा रखरकाव शमंदी यजनाओं पर विचार विवश हो सकता है किसी समाजी करतिकियों में भी आपका शमय महत्पून योगदान होने से आपका मान समान भी शमय बढ़ने वाला है इसको प्रांदोस्तों अगर घर या फिर वहान शमंदी खरिदारी की यजनाओं बन रही है तो दोस्तों उसके लिए जो समय होंगे समय अनुकूल है तबांदोस्तों शमय आपके शमय के आपको बता दे कि अपनी गलती शुधारने का आउश्र भी यह प्राप्त होगा अपने दवरा हुए कामों को जो भी गलत काम थे आपके शमय उन्हें ठीक करने के आप कोशच कर दें नई काम की शुरुवात करने के लिए यह जो हमएंय आपके लिए छीक नहीं होगा तो परकार के मुधे पर विचार मंदीत हो में अंपोट पर तूरंद अमल करें पैस्तियां आपके लिए यह अनुकुल रहने वाली है इसको अपने शवाव विचारों को शकार्त में बना कर रखें कभी कभी आपका संक्रावनों शवाव दूसरों के लिए प्रिशानी का कारण भी बच्शकता है यह अवर के बेकार की तुद्यों म कामों के बारे में दूसरों के दोवारा पर शवाव मिलने की अपक्षा रखना आपके लिए तकलिफ दायक हो रहा है इसलिए दोस्तों अपना काम करते रहें और बड़ा यश्प्राप्त करने की सोच रखकर आगे बढ़ें दोस्तों आपको आपके अंदर की सच्चाई औ और काम के परते निश्था को आगे बढ़ना चाहिए इसको परांगों समय किसी भी तरकी इनकुरिक अशंका बन रही है डिटेल की अपक्षा होसेल कार्येदा च्रपल रहेंगे यह में ऑफिस का महल जो है बहुती शान्ती पूर्ण रहेगा इसको परांगों सोच्चाइक के केरेट के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि यश में कारी छेतर में कुछ खास फेसले लेने में दिक्कत महसूस हो सकती है तो तुम बहतर होगा कि कुछ भी नया शुरू करने की अपेच्चा अभी वर्तमान पर ही अपना ध्यान को आपको फोकस करें नोकरी पेशाव प्रंदु सावधनी रखने से आपके कारे निरुएग ने पूरे हो जाएंगे दोस्तों कारे स्टल फर श्टाप की विदियों पर ध्यान देना भी आपके जरूरी होगा इसको प्राण दोस्तों यह श्मय आपके केरेर के लिए जीजी जीजी मेह होंगे आपके व्योंको बता दें कि बीजनसमें अपने लक्ष की क्वैलिटी को अधिक बहतर बढ़ाने में आपको द albums देना चाहिए दोस्तों कोई महत्पुन ओरर भी कोई मिलने की शमाना बन रही है यह शमय मार्केटिंग और शंपर्क शुत्रों को और अधिक मजूद करने का शमय होगा दोस्तों आपको बदा दें कि यह शंपर्क शुत्रों आपके भुष के लिए बहुत ही महत्पूर शाब्द होंगी तो दोस्तों इन पर जरूर ध्यान इसको परांथ दोस्तों यह शमय अगर आपकी लव लाइप को लेकर बात करें तो दोस्तों यह शमय अपने वैस्तेम्ट समय में जो है परिवार के लिए कुछ शमय निकलना आपसी समद्दों को मदूर रखेगा तथा परिवार में भी खुश्याली भरा वातर हो रहेगा तो दोस्तों जरूर शमय निकालें इसको परांथ दोस्तों यह में आपके लव लाइप के लिए आपके प्रेम जीवन के लिए समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि जीवन साथी के साथ उचीत तालमिल बिठा कर रखने के लिए आपको शयुग आवश्यक है विवातर श 26 अदर्स आपस में प्रफुलित भी तथा खुश रहेंगी इसको प्रांथ दोस्तों यह में आपके लव लाइप के लिए समयोंगे दोस्तों आपको बता दें कि पती पद्नी दोनों ही वैस्ता की वज़र से घर पर समय नहीं देपाएंगी प्रन्तु घर का महाल जो एक ख यह चेड़ा परण हो सकता है दोस्तों मेंट टेसल या फिर योगा करना यश्मिए आपके शमस्या का उचीत निवारन होगा तो इन पर जरूर धियान दें इसको प्रांथ उसम्हें इसमें आपके स्वास्त के लिए आपको बता दें कि दोस्तों एलरजी व कर खांसी प्रवाई बरतना इसमें आपके स्वास्त के लिए भी बहतर होंगे